हम यहें करीज, वेलकम तो माई यूटूब चैनल, आज हम कंपेर करेंगी इज़र सुलेमान और आप देख रही है, टिकनिकल हजर यूटूब चैनल, let's start the video, सब जब पहले इज़र. पीसे की होले से बात करते हैं तो एज़ी पेशा को टिल्लीनाट पाकिस्तान ने लूंच किया है अगर हम as a сист Teil再 लवि शकारे इन लवाले से बात करें तो एज़ी पेशा की हीड़ाफिस्च कर नाहीं में हैं और JayS Cash का जो हीडाविस है वो इसलामबाद में हैं अगर हम monthly active users के अले से बात करें तो इज़ी पैसा कि टू मिलियन ये 20 lakh monthly active users हैं और JayS Cash के 7 million ये 70 lakh monthly users हैं active monthly user का मतलब ये होता है कि महीनी में एक बार अपने account को इस्तिमाल करते हैं अपने इजी पेसा या जेस केश account को transaction के लिए या bill payments वगएर के लिए इस्तिमाल करते हैं तो इसको हम मंतली एक्टिव यूजर्स कहते हैं तो इजी पेसा की 2 million है ने 20 lakh monthly users है और 7 million 70 lakh active monthly users है वो जेस केश के हैं अगर हम बात करें debit cards के वाले से तो इजी पेसा में आपको एक union पे debit card मिलता है और जेस केश में आपको एक वेजा debit card मिलता है अगर हम बात करें banks के वाले से तो इजी पेसा तिलनार micro finance bank के साथ आप link कर सकते हैं और जेस केश को आप mobling micro finance bank से link कर सकते हैं अगर हम products के औरे से बात करें तो आपको easy pick option मिलता है और product के अगर yes cash के बात करें तो आपको yes pay option मिल जाता है अगर हम saving accounts के बात करें तो easy people कोईशा में आपको खुष्छाल मुनाफ़ account मिलता है और js cash में आपको js cash बश्ट की नाम से saving account मिल जाता है ये थी differences between easypaysa and jet cash account अब बात करते हैं similarities का आले से कि jet cash और easypaysa में किया किया similar है दोनों की में similarities आपको बताऊंगा तो पहले similarity की तरफ जाते है बोथ और mobile banking services याँए आप दोनों जो है नई एक mobile electronic payment systems है अगर हम बात करें दूसरी similarity का आले से तो दोनों में आपको एक लाइफ टाइम फ्री एकाउंट मिल जाता है दोनों में आपको ATM डेबिट कॉर्ज मिल जाते हैं जो आप पाकिस्तान में वाइड लिकिसी भी ATM मशीन पर या पॉइंट आपसिल पर यूज कर सकते हैं दोनों में आपको करेंट और सेविंग अकाउंट का अप्शन मिल जाता है या दोनों में आप करेंट अकाउंट और सेविंग अकाउंट क्रियाट कर सकते हैं जेज केश और एज़ी पेसा दोनों में आपको एंशूरंस की फेसिलिटी भी मुयस्थिर होती है EZPESA और JSKES दोने में आपको एक और सहूलत में उस्थे है याप money transfer कर सकते है किसी भी CNAC को या किसी भी bank account में या आप EZPESA account से दूसरे JSKES account में या EZPESA से JSKES में आप जोने money transfer कर सकते है और अगर हम बात करें JSKES और EZPESA के एक और similarity के होाले से तो दोने से आप bill payments कर सकते हैं यानि किसी का गेस काबिल हो या PTCL काबिल हो या electricity काबिल हो तो दोने से आप गर बैटकर pay कर सकते है JSKES से भी और EZPESA से भी आप एक और सहूलत की में बात करूँ तो दोनों में एक कामन यह है कि आप online shopping कर सकते हैं दोनों में आप जो ना within Pakistan online shopping आप JSKES से भी कर सकते हैं और इसके साथ EZPESA से भी आप कर सकते हैं अगर हम बात करें एक और similarity का वाले से जो दोनों में कामन है JSKES और EZPESA में mobile top ups की सहूलत भी कामन है यानि आप अपने mobile SIM को charge कर सकते हैं आप इसको load कर सकते हैं अगर आप एक EZPESA से दूसरे EZPESA में money transfer करना चाहते हैं तो बिल्कुल freely आप transfer कर सकते हैं और अगर आप एक JSKES अकाउंट से दूसरे JSKES अकाउंट में पैसे बेजना चाहते हैं तो बिल्कुल free में आप कर सकते हैं लेकिन अगर आप Easy Paisa से JS Cash या JS Cash से Easy Paisa पेमेंट बेजना चाहते हैं तो इसके लिए आपको फिर चार्जिस देने पड़ेंगे यह थी information और similarities and differences between Easy Paisa and JS Cash अकाउंट अगर वेडियो अच्छी लेगी हो और informative लेगी हो तो चैनल को ज़रूर सबस्क्राइब कीजेगा Allah आप आपेज